हेलो मेरे डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी। आशा करता हूँ सभी फिट होंगे। प्यारे बच्चों, इस वाले वीडियो से हम लोग exercise nineteen स्टार्ट करेंगे, जो कि हमारा चैप्टर नंबर नाइनटीन probability का ही एक पार्ट है। ठीक है, यहाँ पर आपको जो क्लास एट में आपने सीखा है ना, वो चीज़ें भी दी हुई हैं और थोड़ा सा एक्स्ट्रा चीज़ भी आपको दिया हुआ है। तो अगर आपने क्लास एट में probability हमारे वीडियो से पढ़ा है तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। जो आपने वहाँ पर फार्मूलाज यूज़ किए हैं वही फार्मूलाज हम यहाँ यूज़ करेंगे और कुछ अलग नहीं, बस क्वेश्चन थोड़े से हमको एक्स्ट्रा यहाँ पर बढ़ा करके दिए हुए हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और इन क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। बाकी अगर आपके माइंड में कुछ भी डाउट रह जाएगा तो मैंने अपने इंस्टाग्राम और टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। साथ ही साथ जो मैं नेक्स्ट वीडियोस बनाऊंगा ना आगे के क्वेश्चंस का, क्योंकि सारे क्वेश्चन तो इस वीडियो में कवर हो नहीं पाएंगे, तो जितने भी होंगे उसको हम करेंगे। बाकी जो नेक्स्ट वीडियो रहेगा उसका लिंक भी आपको ऊपर आई बटन में या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो देखो, पहला जो क्वेश्चन इसमें बोल रहा है कि एक कॉइन है जिसको टॉस किया गया फाइव हंड्रेड टाइम, यानी कि पाँच सौ बार उस कॉइन को, सिक्के को उछाला गया है, और हमको क्या क्या मिला, तो two hundred eighty five time head मिला हमको और टेल जो है वो टू हंड्रेड फिफ्टीन टाइम मिला है। तो अगर coin is tossed as random, coin को अगर अपन ऐसे ही उछालें तो बताइए कि चांस किसका ज़्यादा है। ज़्यादा तो नहीं पूछ रहा है, बस पूछ रहा है कि जो चांसेस है ना हेड आने के और टेल आने के, वो कितने हैं। तो जब हमने उछाला था तो हेड जो है टू हंड्रेड एटी फाइव आया था और टेल्स टू हंड्रेड फिफ्टीन time आया था। तो अब हेड का जो probability होगा वो निकालने के लिए हम क्या करेंगे कि जितना टाइम भी हेड आया है उसको फ्रैक्शन में ऊपर लिखेंगे और टोटल नंबर हम लोग जितने बार हम लोग उस कॉइन को टॉस किए हैं उसको नीचे लिखेंगे और डिवाइड दे करके हम लोग देखेंगे कि हेड आने की जो probability है वो कितनी है। फिर उसी तरीके से टेल वाला भी हम लोग सॉल्व करेंगे। आइए कॉपी में समझाता हूँ। तो देखो, यहाँ पर हम लोग इसको इस तरीके से लिखेंगे कि टोटल नंबर ऑफ टॉस कितने हैं तो फाइव हंड्रेड है, नंबर ऑफ हेड कितने टाइम आए तो टू हंड्रेड एटी फाइव आए और ये टेल जो है टू हंड्रेड फिफ्टीन टाइम आया है। तो अब हमको क्या देखना है, probability देखना है, उसको शॉर्टकट में पी लिखा जाता है, गेटिंग अ हेड का, यानी हेड आने का चांस कितना है। तो यहाँ पर जो मैंने इस टाइप से लिखा है ना, ये आपके बुक में इस टाइप से फॉर्मूला दिया हो रहा था, इसको ऐसे ही लिखा जाता है। ई का मतलब होता है इवेंट, यानी कि जो भी हमारे पास हेड है या टेल आ रहा है ये एक तरह से एक इवेंट हो रहा है। ठीक है, तो probability ऑफ इवेंट जो होगा, हेड आने का इवेंट जो होगा, उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, ऊपर में नंबर ऑफ हेड लिखेंगे। तो मैं लिख लेता हूँ टू हंड्रेड एटी फाइव और डिनोमिनेटर में हमारे पास टोटल जो टॉस किए हैं उसको लिखेंगे, तो फाइव हंड्रेड लिख लो। अब इसको आप लोग फाइव से कट करो, एकदम आसानी से सॉल्व होगा। देखो नीचे फाइव वन जा फाइव हो जाएगा, दो जीरो उतर जाएगा ये दोनों, ऊपर में फाइव फाइव जो ट्वेंटी फाइव हो गया, ट्वेंटी एट में से ट्वेंटी फाइव कट हुआ बचा थ्री, वो आगे जाकर इसको थर्टी फाइव बना देगा, तो फाइव सेवन जा थर्टी फाइव हो गया। अब इसको कट करने की जरूरत है नहीं क्योंकि नीचे में हमारा हंड्रेड आ गया है। हम क्या जानते हैं, अगर नीचे में दो जीरो वाला नंबर हो तो हम लोग ऊपर वाले नंबर को एज it is उतारेंगे और राइट साइड से दो डिजिट के बाद डेसिमल लगा देंगे। अगर नीचे टेन रहता तो वन डिजिट के बाद लगाते और डेसिमल की इधर कुछ नहीं तो एक जीरो लगा देंगे, यानी कि हेड आने का जो चांस है वो जीरो पॉइंट फाइव सेवन है। उसी तरीके से आप लोग लिखोगे probability of getting a tail, यानी कि अगर टेल अपने को चाहिए तो उसके आने के कितने चांसेस हैं, तो इसके लिए भी आप लोग इसी टाइप से लिखोगे। ऊपर में नंबर ऑफ टेल्स यानी कि टेल्स कितने टाइम आए हैं, ठीक है, कमिंग आप लिख सकते हो यहाँ पर आगे, या और नीचे में टोटल नंबर ऑफ टॉसेस, ठीक है, कि टोटल हमने कितने बार टॉस किया था। तो यहाँ पर हमारा टेल जो है वो आया है two hundred fifteen times, divide by में हम लोग लिखेंगे फिर से वही फाइव हंड्रेड, कट करेंगे तो नीचे तो हमारा हंड्रेड आ जाएगा फाइव से कट होने के बाद, ऊपर में फाइव फोर या ट्वेंटी हो जाएगा, ट्वेंटी वन में से ट्वेंटी कट हुआ बचा वन, आगे जाकर के फिफ्टीन बना देगा, तो फाइव थ्री या फिफ्टीन। अब हमारे पास फोर्टी थ्री आ गया तो उसको एज it is उतार दो, नीचे दो जीरो है तो फिर से राइट साइड से दो डिजिट पर डेसिमल लगा दो, तो जीरो पॉइंट फोर थ्री जो होगा टेल आने के चांसेस होंगे। तो इस टाइप से आपको पहला क्वेश्चन सॉल्व करना था, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था। चलिए इसी टाइप से जो आगे क्वेश्चन है उनको करते हैं। तो देखो सेकंड वाला क्वेश्चन भी सिमिलर है, बस यहाँ पर एक कॉइन को उछाला जा रहा था, टॉस किया जा रहा था। अब हमारे पास दो कॉइन्स हैं, दोनों को टॉस किया जा रहा है four hundred times. Four hundred time जब उन दोनों को टॉस किया जा रहा है तो हमको क्या क्या मिल रहा है, पहले तो टू हेड्स, यानी कि दोनों में हेड्स जो है वो हमको मिला वन हंड्रेड ट्वेल्व टाइम। फिर एक ही बार बस हेड जो है वो हम मतलब कि एक में हेड आया होगा और एक में टेल आया होगा, तो उसको लिखा गया है वन हेड, यानी एक बार हेड जो है वो हमको मिला वन हंड्रेड सिक्सटी टाइम, और एक बार भी हेड नहीं मिला, हर बार टेल टेल आया। तो ये कैसे मतलब कि दोनों कॉइन्स में टेल टेल आया, ऐसा कितने बार हुआ, तो वन हंड्रेड ट्वेंटी एट टाइम हुआ। अब अपने को यहाँ पर वही बोल रहा है कि अगर उन दोनों कॉइन्स को हम लोग टॉस करें रैंडम में तो बताइए कि कितनी probability होगी दो हेड्स आने के। तो बस वही है कि दो हेड्स वाला जो नंबर है उसको ऊपर लिखेंगे और टोटल जो नंबर है उसको नीचे लिखेंगे। वन हेड वाले के लिए इसको ऊपर लिखेंगे और जीरो हेड आने के लिए वन हंड्रेड ट्वेंटी एट टाइम को ऊपर लिखेंगे, फोर हंड्रेड को नीचे लिखेंगे। यहाँ पर तीन चीज़ें हमको अलग अलग पूछ रहा है, तीन probability पूछ रहा है। तो हम लोग का जो इवेंट है पहले वाले को ई वन मान लेंगे, दूसरे वाले को ई टू मान लेंगे, तीसरे वाले को ई थ्री मान लेंगे। जैसे यहाँ पर हेड के लिए हमने ई लिखा था ना, पी ई, और इसमें मैंने कुछ नहीं लिखा था, लेकिन इसमें भी आप क्या करना जब एग्जाम में आएगा तो पी और फिर ई टू लिख देना, इसको ई वन मान लेना पहला इवेंट और इसको ई टू मान लेना यानी कि दूसरा इवेंट। उसी तरीके से इन तीनों को हम लोग अलग अलग इवेंट मानेंगे और सॉल्व कर देंगे। तो देखो यहाँ पर भी सेम उसी टाइप से लिख लेना हमको कि टोटल टॉस जो है फोर हंड्रेड टाइम हुआ, टू हेड इतना बार आया, वन हेड इतना बार आया और जीरो हेड इतना बार आया। पहला क्वेश्चन बोला था कि टू हेड्स आने की जो probability है वो कितनी होगी, तो इस टाइप से लिखेंगे हम लोग probability of getting two heads, जिसको हम लोग मान लेंगे पी और इवेंट वन, ठीक है, यानी कि probability ऑफ पहला इवेंट, ये हमारा पहला इवेंट है। तो इसके लिए हम लोग टू हेड्स को ऊपर रखेंगे और डिवाइड कर देंगे टोटल नंबर ऑफ टॉस से। तो टू हेड्स कितने बार आया है, वन हंड्रेड ट्वेल्व टाइम आया है, टोटल नंबर ऑफ टॉस है फोर हंड्रेड टाइम। चलो फोर से कट करते हैं, नीचे में फोर वन जा फोर हो जाएगा और ये दो जीरो उतर जाएगा, ऊपर में फोर टू जा एट हो जाएगा, इलेवन में से एट कट हुआ बचा थ्री, वो आगे जाकर के थर्टी टू बना देगा, तो फोर एट जा हमारा थर्टी टू हो जाएगा। अब बस वही काम करो, नीचे दो जीरो आ गया है तो ट्वेंटी एट को उतार दो और राइट साइड से इधर हमारे पास दो डिजिट बाद डेसिमल लगा दो, डेसिमल के इधर कुछ नहीं है तो एक जीरो लिख देंगे। तो ये जो होगा जीरो पॉइंट टू एट, ये चांस होगा अगर हम लोग टॉस करते हैं दोनों कॉइन्स को ना, तो उन दोनों में टू हेड्स आने के, नहीं दोनों में हेड्स आने के चांस इतने हैं। उसी तरीके से सेकंड वाले में भी आपको सेम टू सेम इसी टाइप से लिखना है, बस टू हेड्स की जगह वन हेड कर देना है और यहाँ पर भी टू हेड्स की जगह में वन हेड कर देना है। हम लोग इसको इवेंट टू मानेंगे, यानी कि पी हमारा ई वन था ये वाला, तो सेकंड वाले में हम लोग पी ई टू लिख लेंगे मैं बस शॉर्टकट में इतना ही लिख दे रहा हूँ क्योंकि आपको समझ में आ गया कैसे लिखा जाता है। बस अब शॉर्टकट में हम लोग सेकंड वाले को ऐसे लिख लेते हैं। ऊपर में हम लोग को पता है वन हंड्रेड सिक्सटी लिखना पड़ेगा क्योंकि एक बार जो हेड है वो वन हंड्रेड सिक्सटी टाइम आया है, और नीचे में टोटल नंबर फोर हंड्रेड लिखना पड़ेगा। तो नीचे आप लोग चाहो तो ऐसे इसी टाइप से कट कर लो, जीरो से जीरो कट कर लो, फोर वन जा फोर हो गया और ये जीरो उतर जाएगा। ऊपर में फोर फोर जा सिक्सटीन हो गया। कट हो रहा है लेकिन मत करो, हम लोग क्या करेंगे फोर को उतारेंगे और यहाँ पर हमारे पास नीचे में एक जीरो है ना, तो राइट साइड से एक डिजिट के बाद डेसिमल लगा देंगे। डेसिमल की इधर कुछ नहीं है तो जीरो लगा दो, तो जीरो पॉइंट फोर जो होगा हमारा इसका चांस होगा, यानी कि एक हेड आने का चांस होगा। और थर्ड वाले में हमसे पूछा था कि जीरो हेड आने के चांसेस कितने होंगे, तो इसको हम लोग ई थ्री मान लेते हैं, ठीक है। तो जीरो हेड कितने बार आया था, वन हंड्रेड ट्वेंटी एट टाइम आया था। नीचे में हमारा हंड्रेड हो जाएगा। इसको आप लोग कट करने की भी जरूरत नहीं है, सॉरी हंड्रेड बोलो यार, फोर हंड्रेड है ना, तो अब इसको कट करना पड़ेगा क्योंकि फोर हंड्रेड है, नीचे में हमको हंड्रेड बनाना है ताकि आसान हो जाए। तो वही होगा, फोर वन जा फोर, दो जीरो उतार दो, ऊपर में फोर थ्री जा ट्वेल्व हो गया, फोर टू जा एट हो गया, तो थर्टी टू बाई हंड्रेड आ गया। तो थर्टी टू उतार के राइट साइड से यहाँ पर डेसिमल लगा दो और ये हो जाएगा हमारा जीरो हेड आने का चांस। तो सबसे ज़्यादा जो चांस है ना वो इसका है, यानी कि एक हेड आने का चांस जो है सबसे ज़्यादा है। भले आपको जीरो पॉइंट फोर दिख रहा होगा, लेकिन अगर आपका बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आपको पता होगा कि अगर तीनों को कंपेयर किया जाए तो ये जीरो पॉइंट टू एट है और ये जो है जीरो पॉइंट फोर जीरो है और ये लास्ट वाला जीरो पॉइंट थ्री टू है, क्योंकि डेसिमल के बाद अगर कोई नहीं है तो वहाँ पर हम लोग कितना हो जीरो बढ़ा सकते हैं कंपेयर करने के लिए। तो एक्चुअल में ना ये सबसे बड़ा नंबर होगा यहाँ पर। तो इस तरीके से हमारा सेकंड क्वेश्चन कंप्लीट होता है। चलिए थर्ड वाला क्वेश्चन उसे भी सॉल्व करते हैं। तो देखो थर्ड वाले क्वेश्चन में बोल रहा है कि तीन कॉइन को उछाला जा रहा है, कितने बार उछाला गया तीनों को, तो एक साथ उछाला गया टू हंड्रेड टाइम्स, ठीक है। हमको क्या क्या मिला, तो तीनों में हेड मिला थर्टी नाइन टाइम्स, दो कॉइन्स में हेड मिला फिफ्टी एट टाइम्स, एक में हेड मिला सिक्सटी सेवन टाइम्स और एक बार भी हेड नहीं आया, सब में टेल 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 ऐसा आ गया, वो हुआ थर्टी सिक्स टाइम। इस टाइप से तीनों कॉइन का अपने को बताया गया है। अब हमको वही बोल रहा है कि अगर कॉइन को रैंडमली उछाला जाए तो बताइए तीन हेड आने के कितने चांस हैं, वन हेड आने के कितने चांस है, जीरो हेड आने के कितने चांस है, टू हेड आने के कितने चांस है। बस यहाँ पे सीक्वेंस को आगे पीछे कर दिया, थ्री के बाद टू होना चाहिए था, फिर वन होना चाहिए था, फिर जीरो होना चाहिए था, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए जल्दी से सॉल्व करते हैं। तो देखो यहाँ पर हमने जो चीज़ हमको क्वेश्चन में दी हुई थी वो लिख लिया है। पहला वाला पार्ट में हमसे कहा गया था कि नंबर ऑफ थ्री हेड का आपको पता लगाना है कितने बार आएगा, ठीक है। तो आपको लिखने का तरीका पता ही है, आपको पी लिखना है, फिर ब्रैकेट के अंदर लिखना है गेटिंग ऑफ थ्री हेड्स, फिर इक्वल करके पी, और इसको ई वन मान लेते हैं, इसको ई टू मान लेते हैं, इसको ई थ्री, इसको ई फोर मान लेते हैं, ओके। तो हमारा मैं डायरेक्ट यहाँ पर पी और ई वन लिख देता हूँ एकदम शॉर्टकट में, पूरा डिटेल में आप स्टेटमेंट वगैरह एग्जाम में जब आएगा तो लिख लीजिएगा। तो ये वाला पहला हमारा ई वन है, <clears throat> इसके आने के कितने चांस हैं, यानी थ्री हेड्स आने के कितने चांस हैं, तो टोटल थ्री हेड्स कितने बार आए हैं, थर्टी नाइन टाइम आए हैं, तो ऊपर में थर्टी नाइन लिखो और नीचे में total number of toss two hundred लिख दो। अब यहाँ पर इसको कट करने में थोड़ा आपको दिक्कत हो सकता है, लेकिन हमको क्या करना है, नीचे हंड्रेड बनाना है। हंड्रेड बनाने के लिए इसको टू से कट करेंगे, टू वन जा टू हो जाएगा और दो जीरो उतर जाएगा, तो ऊपर भी हम लोग टू से ही कट करेंगे। देखो टू वन जा टू होगा, उसके बाद हमारे पास यहाँ पर मैं डायरेक्ट यहीं पर आंसर लिखता हूँ, ठीक है। उसके बाद वन आगे गया तो नाइनटीन बना दिया, तो ये हो जाएगा हमारा टू एट जा टू एट जा बोल रहा हूँ यार, सॉरी टू नाइन जा, टू नाइन जा एटीन हो जाएगा, क्योंकि नाइनटीन बन गया है ना, तो ये बन गया वन और टू नाइन जा हो जाएगा एटीन, तो नाइनटीन में से एटीन कट हुआ, बचेगा वन। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर डेसिमल लगाएंगे और इस वन के आगे जीरो बढ़ा देंगे, तो टू फाइव जा टेन हो जाएगा। तो ये एक्चुअल में हमारा nineteen point five divide by hundred आ गया है। अब आप लोग क्या करो कि ये जो हमारा रूल है ना, नीचे में अगर दो जीरो है तो राइट साइड से डेसिमल लगा दो, वही रूल यहाँ पर अप्लाई कर दो। इसको आप लोग उतारो वन नाइन फाइव। अब देखो डेसिमल पहले हमारे पास यहाँ पर पहले से है और हम क्या जानते हैं कि नीचे में अगर दो जीरो है तो दो डिजिट और खिसक जाएगा, तो यहाँ पर वन डिजिट और यहाँ पर टू डिजिट। अब यहाँ पर डेसिमल आएगा। ये ध्यान रखना कि पहले से डेसिमल था तो हमारा यही रूल है कि अगर पहले से डेसिमल हो तो दो डिजिट और आपको खिसकाना है, ये नहीं कि राइट साइड से दो डिजिट बाद डेसिमल लगा दिया तो वो गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा डेसिमल आ जाएगा, डेसिमल के उधर कुछ नहीं तो जीरो हो जाएगा, यानी कि तीन हेड्स आने की जो probability है, जो चांस है, वो है zero point one nine five. उसी तरीके से अगला वाले क्वेश्चन में हमसे क्या बोला था, वन हेड आने का ना, तो ये वन हेड वाले को हमने क्या लिया है, इसको हमने ई थ्री लिया है, इसको हमने ई फोर लिया है, इसको मैंने ई टू लिया था, ठीक है। तो ई थ्री हम लोग निकाल देते हैं सेकेंड वाले क्वेश्चन में, वन हेड आने का कितना चांस है भाई, तो ये हो जाएगा हमारा सिक्सटी सेवन डिवाइड बाई में टू हंड्रेड, फिर से कट कर दो तो नीचे में वही हमारा हंड्रेड आ जाएगा टू से कट होने के बाद, ऊपर में टू थ्री जा हमारा सिक्स हो जाएगा, फिर से टू थ्री जा सिक्स होगा, यहाँ पर हमारे पास बच जाएगा वन, है ना, सेवन में से सिक्स कट होकर के, तो हम डेसिमल लगाएंगे और इसमें जीरो बढ़ा देंगे तो टू फाइव जा टेन हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारे पास फिर से वही चीज़ हो गया, थर्टी थ्री पॉइंट में फाइव आ गया, तो हम लोग थ्री थ्री फाइव लिख लेंगे, एक डेसिमल पहले से यहाँ पर है, दो जीरो नीचे हैं, तो वो डेसिमल दो डिजिट खिसक करके यहाँ पर आ जाएगा। तो जो हमारा एक हेड आने का जो चांस है ना वो इतना है, zero point three three five है। उसके बाद थर्ड वाले क्वेश्चन में हमसे बोला था कि जीरो हेड आने का कितना चांस है, इसको हमने ई फोर माना है, तो यहाँ पे लिखेंगे probability ऑफ ई फोर, ठीक है, इस तरीके से। तो कितने बार आया था भैया जीरो हेड, वो आया था थर्टी सिक्स टाइम, नीचे में हंड्रेड टू हंड्रेड है सॉरी, क्योंकि हमारे पास total number of toss two hundred है, ये तो आसानी से सॉल्व हो जाएगा। नीचे में हमारा हंड्रेड टाइम पे टू टू से कट हो जाएगा, ऊपर में टू का टेबल एटीन टाइम पढ़ते हैं <clears throat> तो थर्टी सिक्स आता है, तो इसमें कोई डेसिमल का चक्कर ही नहीं है, केवल एटीन को उतारिए और नीचे दो जीरो है तो यहाँ पर डेसिमल लगा दीजिए। ये हो गया हमारा थर्ड क्वेश्चन सॉल्व। फोर्थ वाले में हमसे लास्ट में पूछा था कि टू हेड आने का कितना चांस है, तो इसको हम लोग probability ऑफ ई टू लिख लेते हैं। ये हो जाएगा हमारा फिफ्टी एट डिवाइड बाई में टू हंड्रेड, ये भी कट हो जाएगा टू से हमारा, नीचे में हमारा हंड्रेड आ जाएगा टू से कट होने के बाद, ऊपर में टू फोर जा एट हो गया, अरे यार क्या लिख रहा हूँ मैं, टू टू जा फोर हो गया, फाइव में से फोर कट हुआ बचा वन, वो आगे जाकर के एटीन बना देगा तो टू नाइन जा एटीन हो जाएगा, यानी ट्वेंटी नाइन आ जाएगा। अब हम लोग ट्वेंटी नाइन को लिखेंगे और यहाँ पर डेसिमल लगा देंगे क्योंकि नीचे दो जीरो है, तो ये हो गया हमारा इसका probability. तो इस तरीके से आपको probability वाले क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। ये बेसिक से क्वेश्चन थे, I hope आपको ये अच्छे समझ में आ गया होगा। अब मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पर जो आगे क्वेश्चन दिए हुए हैं ना आपको टेबल बना करके उनको कैसे सॉल्व करना है, वो भी एकदम सिंपल से मेथड से सॉल्व होंगे। जैसे आपने यहाँ पर आसानी से समझ लिया, वैसे आपको मैं वो क्वेश्चन भी समझा दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you for watching.